स्वागत है दोस्तों आप सभी का फिर से एक नए वीडियो में। दोस्तों आ गया है बवाल मचाने के लिए इंग्लिश कोर का सब्जेक्टिव क्वेश्चंस। जी हाँ दोस्तों, अगर आप लोग वीडियो को स्किप करके जाने का कोशिश करते हैं तो दोस्तों आप लोग पता नहीं कर पाएंगे कि किस प्रकार से क्लास ट्वेल्थ का एग्जाम में इंग्लिश कोर का प्रश्न रहने वाला है। सारा जानकारी बताएंगे। साथ में दोस्तों मैं आपको बहुत सारा इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को लेकर के आया हूं जो आपके कई साल एग्जाम में दोस्तों पूछा गया है। मैं आपको बताऊंगा कि इसी प्रकार से आपको एग्जाम के लिए पढ़ना है, क्या क्या सिलेक्टेड क्वेश्चन है, ठीक है, सारा जानकारी बताऊंगा। चैनल पर पहली बार आए हैं सब्सक्राइब कीजिएगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। आज का ये वीडियो इंटर बोर्ड परीक्षा 2025 के लिए वैसे विद्यार्थी जिनका इंग्लिश कोर का एग्जाम है, सब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस को लेकर के आ गए हैं, आएगा ऐसा ही प्रश्न भी VVI इंपॉर्टेंट प्रश्न देख सकते हैं आप लोग। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों यहाँ पर मैं बता देना चाहता हूँ कि जो मैं आपको प्रश्न दिखाने वाला हूँ वो गेस पेपर का रहने वाला है, जो कि खुद का है मेरा, ठीक है। और ये जो गेस पेपर आप लोगों को पता आज चल जाएगा कितना प्रीमियम क्वालिटी पर अवेलेबल है गेस पेपर, ठीक है, और कितना खास गेस पेपर है, ठीक है, जो कि जय मां सरस्वती का वंदना करते हुए सभी विद्यार्थी नीचे एक बार जय मां सरस्वती लिख दे ताकि एग्जाम में आप लोगों का अच्छा नंबर आ जाए, ठीक है। चलिए दोस्तों देखिए यहाँ पर इंग्लिश कोर में टोटल मैं आज जो है पैंसठ क्वेश्चंस दिखाने वाला हूँ और साथ में दोस्तों मैं आपको बताऊंगा कि किस प्रकार का क्वेश्चन है, पोएम का क्वेश्चन, ठीक है, साथ में आपका notice making, writing, letter, application, सारा क्वेश्चन इसमें अवेलेबल होगा इस गेस पेपर में, ठीक है। चलिए आप लोगों को दिख ही जाएगा। सबसे पहले शुरुआत करने वाले हैं सब्जेक्टिव क्वेश्चंस का पहला नंबर। जो पहला नंबर क्वेश्चन है दोस्तों यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं ये आपका तीन मार्क्स का है, ठीक है। इसी प्रकार का आपको पूरा एकदम पैंसठ क्वेश्चंस दिखेगा, ठीक है। लास्ट में आपका नोटिस से क्वेश्चंस रहेगा, ठीक है। इसका बाद आप सभी को एप्लीकेशंस रहेगा, लेटर रहेगा, लेटर टू एडिटर के लिए रहेगा। हर एक चीज इस सब्जेक्टिव क्वेश्चंस में मेंशन किया गया है जिसको पढ़ के विद्यार्थी आराम से एग्जाम में नब्बे पंचानवे परसेंट ला सकता है, ठीक है। चलिए वहां पर आप लोग डेमो देखिए सकते हैं। पहला जो क्वेश्चन ये दिया गया है, read the following extract and answer the following questions that the follow. ये क्वेश्चंस आपको तीन नंबर का एक एग्जाम में देखने को मिलेगा। और जी आपका पहला वाला एक्सट्रैक्ट गिवन देख रहे हैं, ये कई बार रिपीटेड मोड में चार से पांच ईयर एग्जाम में पूछा गया। विश्वास नहीं है, खोलिए क्वेश्चंस बैंक, मिला लीजिए क्वेश्चंस को, धाकर क्वेश्चंस लेकर के आ चुके हैं। झूठ बोलेंगे तो आप लोग नीचे कमेंट कीजिए, ठीक है। चलिए देख सकते हैं, fisherman in the harm cold sea would not harm whale and man, ठीक है, gathering salt would look would look at his hurt hand. यहाँ पर दोस्तों यह जो फिशरमैन जो आपको बताता है ये क्या करता है, तो किसी भी प्रकार से यह हम व्हेल मछली को किसी प्रकार से नुकसान नहीं करता। ये क्या करता है, ओनली ये जो कोल्ड सी से है, ठीक है, ये जो नमक निकालने का काम करता है, जिससे इसका हाथ जो पूरा गजीब दिखता है, ठीक है, आप लोगों को पता होगा स्टोरी पढ़े हैं तो, ठीक है, जो कि कीपिंग क्वाइट से लिया गया है। आप लोग देख सकते हैं क्वेश्चंस पूछ दिया है, name the poem and the poet, यानी कि यहाँ पर ये जो पोएम आपका दिया गया पोएम का छोटा सा टुकड़ा यहाँ पर लिखा गया जो कि तीन नंबर आपके एग्जाम में दिलाएगा, जिससे आपको तीन क्वेश्चंस पूछा जाएगा।
इसमें बोलता है सबसे पहला क्वेश्चन से कौन सा पोएट से लिया गया है, यानी कि पोएम से लिया गया और पोएट का नाम क्या है। सबसे पहले पोएम जो लिया गया है ये कीपिंग क्वाइट से लिया गया है, जो कि शांत रहना आपको बताता है कि शांत रहिए थोड़ा सा समय के लिए, ठीक है। और जो कि पोएट का नाम है पैब्लो नेरुडा, ठीक है, पाब्लो नेरुडा नाम है जो कि कीपिंग क्वाइट से ये पोएम को लिया गया है। आगे आप लोग देख सकते हैं क्वेश्चंस पूछता है what would the fisherman do. दोस्तों यहाँ पर फिशरमैन क्या बोलता है या फिर क्या कहता है या फिर क्या करता है, तो fisherman would not harm the whale मछली, यानी कि वो किसी प्रकार से व्हेल मछली को नुकसान नहीं पहुंचाएगा। उसका काम है साल्ट को निकालना, नमक को निकालना, वही निकालेगा जो कि उसका रोजी रोटी है। इसके बाद अगला हम लोग बढ़ सकते हैं सी नंबर की ओर। देखा जाए तो पूछता है what would the salt gathering man to do, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं he must take care of his hot hand, यानी कि दोस्तों उसका जो हाथ है वह बहुत ही जो गजीब हो जाता है, ठीक है। आपको पता है कि जो नमक का काम करता है, जो समुद्र से नमक निकालता है, उसका दोस्तों शरीर जो है नहीं जल पाता पूरी तरह से, ठीक है। आप लोग इसको जानते ही होंगे। तो यहाँ पर यह तीन प्रकार का क्वेश्चन था जो कि यहाँ पर कीपिंग क्वाइट से थोड़ा सा एक्स्ट्रा गिवन करके पूछा है। इस प्रकार से एग्जाम में क्वेश्चन आएगा, तीन नंबर पक्का हो जाएगा। इसके बाद देखा जाए दो नंबर का क्वेश्चन पूछता है read the following extra in the answer the questions that follow, जो कि तीन नंबर का ये भी है। यानी कि यहाँ पर देखिए आपको एक क्वेश्चन रहेगा, हो सकता है यही दोनों में से एक क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ जाए, तो तीन नंबर को छीन लिया, नहीं छीना, पक्का हो गया, ठीक है। देख सकते हैं लिखा गया Aunt Jennifer's tiger prance across the screen bright topaz, ठीक है, design of a world of a green that do not fear the man beneath the tree the pace in a silk, ठीक है, सिल्क चैरिटी। दोस्तों यहाँ पर देखिए जो आंट जेनिफर्स टाइगर्स ले गया, जो कि आपको बताता है कि एक वुमेन किस प्रकार से उसको अत्याचार किया जाता है, जो कि बाघ को दिखाता है, बाघ कितना ब्रेव होता है, ठीक है, इस प्रकार से दिखाता है पोयम में। चलिए क्वेश्चन को देखते हैं कैसा पूछा गया है। पूछा है name the poem and the poet, ये जो पोयम है ये किसके द्वारा लिखा गया और उसके कवि कौन है। तो पोयम के नेम है आंट जेनिफर्स टाइगर, जो कि पहला ही पैराग्राफ में मेंशन किया गया है। पोएट का नाम आप लोग देख सकते हैं, ठीक है। तो इस प्रकार से क्वेश्चंस को एग्जाम में पूछा जाता है। आगे आप लोग देख सकते हैं इसका जो बी नंबर का क्वेश्चंस पूछा है what were Aunt Jennifer's tiger doing. देखिए यहाँ पर आपको तीन क्वेश्चंस पूछा गया है, ठीक है, एक एक क्वेश्चंस पर आपको एक एक नंबर दिया जाएगा। तो देख सकते हैं यहाँ पर आंट जेनिफर्स टाइगर क्या करती है, तो the they are jumping across a screen और अ वॉल, ठीक है, इस प्रकार से आंसर लिख लीजिएगा। आगे देखा जाए तो where are the man, where are the man, man कैसा है, तो दोस्तों आप लोग देख सकते हैं, ठीक है, मैन कहा, द मैन आर, ठीक है, विनीथ द ट्री, ट्री के आप लोग देख सकते हैं, ठीक है।
इसके बाद आप लोग देख सकते हैं क्वेश्चंस आ चुका है सरोजनी नायडू से, ठीक है, कि why did Sarojini Naidu feel sad when she saw her mother. दो नंबर का ये एग्जाम में क्वेश्चंस रहेगा, ठीक है, ये भी क्वेश्चंस एग्जाम में पूछा गया है। आंसर आप लोग लिख सकते हैं कि सरोजनी नायडू फेल्ट सैड, ठीक है, when she saw her mother because her mother, ठीक है, यहाँ पर her mother because her mother was old and she was suffering with the pain, she could not see it, so she felt sad when she saw her. इसका कहने का मतलब है दोस्तों कि वो जो है माँ को देखती है जब सरोजिनी नायडू, तो उसको क्या ऐसा फील होता है, तो उसकी माँ काफ़ी ओल्ड हो चुकी थी, काफ़ी बूढ़ी हो चुकी थी, ठीक है, तो उसको देखते हुए उनको बहुत ही पेन होता है, बहुत ही सैड हो जाती है, ठीक। इसके बाद दोस्तों आप लोग पाँच नंबर का क्वेश्चंस देख सकते हैं, पूछा गया है Pablo Neruda want us to keep quiet for some time why. मतलब दोस्तों पाब्लो नेरुदा ऐसा क्यों चाहती है कि आप लोग कुछ समय के लिए शांत हो जाए, वाई यानी कि क्यों। यह भी आपका प्रश्न दो नंबर में एग्जाम में पूछा गया है, जो कि आपको बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आंसर में लिखना है Pablo Neruda want to keep silence for some time because hung silence can to a us a let of the good when are the, ठीक है, at not understanding our self और the threatening our self with that. मतलब दोस्तों यहाँ पर वो जो है कुछ समय के लिए इसलिए जो है शांत कराने के लिए बोलती है क्योंकि ये हक करना चाहती है साइलेंस को, यानी कि वो जो है महसूस करना चाहती है कि इसको खुली वातावरण को, मतलब जो है किस प्रकार से अगर मान चलिए छः सेकंड के लिए अगर सब शांत हो जाते कैसा ये दुनिया लगेगा, ठीक है, वो उसको महसूस करना चाहती थी, इसलिए वो जो है शांत रहने के लिए बोलती थी, ठीक है। चलिए इसके बाद छह number, what do the rural people make और रोड साइड स्टैंड। दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं कि रोड के किनारे जो है जो गांव वाला व्यक्ति है यानी कि रूरल जो पीपल है, ठीक है, ये रोड साइड के किनारे स्टैंड को क्यों लगाते हैं, ठेला जिसको आप लोग बोल सकते हैं। The rural people make road side stand for the their survivor, यानी कि वो अपना गुजारा के लिए वो जो है रोड के किनारे स्टैंड को लगाते हैं। The thing that urban people will come there and will buy some useful home articles and will pay some money. मतलब दोस्तों कि वो इस आशा के लिए जो है रोड के किनारे स्टैंड को लगाते हैं ताकि वहाँ से अर्बन लोग यानी कि शहरी लोग आए, उसके स्टॉल पे यानी कि स्टैंड पर रुक के ठेला से कुछ सामान लेकर जाए जो कि उसके लिए यूजफुल होगा और उसको इसके बदले कुछ पैसा मिलेगा। यानी कि आप लोग जानते हैं कि अगर ठेला वाला कोई लगाता है रोड पे किनारे दुकान किसी का तो क्या करना चाहता है, वो मनी को अर्न करना चाहता है यानी पैसा कमाना चाहता है। आगे आप लोग देख सकते हैं सात नंबर का क्वेश्चन, ठीक है।
और मैं आपको बता देता हूँ, अगर दोस्तों आप लोग इस गेस पेपर को लेना चाहते हैं, इसी प्रकार से ऑल सब्जेक्ट अवेलेबल है मेरे पास, जो कि ट्वेल्थ में आर्ट्स, साइंस, कॉमर्स सभी प्रकार का अवेलेबल है, जो कि दोस्तों मात्र नाइन्टी नाइन रुपये में तैयार किया गया इस गेस पेपर को, जो कि आप ही के कहने पर प्राइस को रखा गया, ठीक है। बाय करना चाहते हैं आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर जो स्क्रीन पर जो नंबर दिख रहा है seven five six four eight nine nine zero four eight, इस नंबर पर दोस्तों आप लोग क्या कर सकते हैं, व्हाट्सअप कर सकते हैं। अगर ऑनलाइन आप लोग पेमेंट यूज करते हैं तो जो मैं आपको क्यूआर कोड दूंगा उसको दोस्तों आप लोग पेमेंट कर लीजिए, किसी प्रकार का अगर आपके पास पेमेंट प्रोफाइल हो तो, ठीक है। और गेस पर आपको व्हाट्सएप पर ही मिल जाएगा पीडीएफ फॉर्म में, ठीक है। आप लोग देख सकते हैं क्वालिटी आप लोगों को पता चल गया होगा किस प्रकार का guess paper all subject available है, ठीक है। History, geography, physics, chemistry, math, ठीक है, हर एक चीज़ अवेलेबल है। चलिए सात नंबर क्वेश्चन पूछता है, how was मैं M Hamel dress for the school that day. मतलब दोस्तों स्कूल के समय जब द लास्ट लेसन का कहानी शुरू किया जाता है तो एम हेमल किस प्रकार का ड्रेस पहने हुए थे, ये भी क्वेश्चंस दो नंबर में आपको पूछा जाएगा। कहा जाता है कि M Hamel had put on his fine Sunday cloth, यानी कि जिस प्रकार से संडे के दिन में फाइन यानी कि बहुत ही अच्छी तरह से कपड़ा पहना जाता है, उसी प्रकार से ब्यूटीफुल ग्रीन कोट पहने हुए थे and fairly shirt and the title black silk cap, ठीक है, आप लोग सिल्क कैप या भी पहने थे, ऑल एम्ब्रॉयडर्ड यानी कि सारा चीज़ वो पहने हुए थे जो कि उनको अच्छा लगता था। और ये जो फ्रेंच जब जाता है तो वो देख करके आश्चर्यचकित हो जाता है कि मिस्टर एम हेमल यानी कि एम हेमल किस प्रकार से ड्रेसेस को पहने हुए हैं। इसके बाद आप लोग देख सकते हैं आठ नंबर क्वेश्चन हुआ साहेब, साहेब कौन था, what did he do do, ठीक है, अर्न सम मनी, मतलब कि वो साहेब कौन था और वो कुछ पैसा कमाना क्यों चाहता था, ये भी आपको तीन नंबर में क्वेश्चंस पूछा जाएगा जो कि पूछा भी गया है। आंसर में लिखेगा Saheb was a neighbour of a author and was the rag picker, he had come from Bangladesh, he had money, ठीक है, first he was a rag picker, then he started to work a tea stall to earn some money. देखिए यहाँ पर और चीज मैं आपको बता देता हूँ, यहाँ पर जितना भी क्वेश्चन है ये सेलेक्टेड क्वेश्चन है, इतना मत समझिएगा कि ये फालतू क्वेश्चन, ठीक है। जो पैंसठ क्वेश्चंस रखे ये चुन करके लिया गया है, जो कि इसमें ऑल चीज इन्वॉल्व है और यही क्वेश्चंस आपके एग्जाम में रहेगा, ये गारंटी से ज़्यादा बाहर नहीं आएगा, इसलिए जो पढ़िए वही जो सटीक एग्जाम में आए, ठीक है। तो यहाँ पर कहने का मतलब है कि जो जो आपका साहेब है, साहेब आलम, ठीक है, वो रेक पिकर का काम करता था। रेक पिकर उसी को बोलते हैं जो कि कचरा चुनता है, जो कि वो बांग्लादेश से आया था, जिसको ढाका आप लोग जानते हैं ढाका के नाम से, ठीक है। ही हाँ he earned money first he was a rag picker, यानी कि वो पैसा कमाने के लिए सबसे पहले वो कचरा को चुनता है। उसके बाद जब स्टोरी के एंड में आप लोग देखते हैं कि वो टी स्टॉल पर काम करने जाता है और टी स्टॉल पर जाता है तो उसको आठ सौ रुपये का दिहाड़ी या फिर पगार या फिर मंथली दिया जाता है, रोटी कपड़ा ये सब, यानी कि जो खाने का चीज़ उसको दिया जाता था, ठीक है। और वो जो है उसका कंटेनर, वो जो है रेक पिकर का जो बोरा होता है उससे हैवी उसको लग रहा था। यानी कि यहाँ पर सारा चीज़ इन्वॉल्व है दोस्तों, आपको टेंशन बिल्कुल भी ना लेना जीरो परसेंट के हिसाब से, ठीक है। ये जो क्वेश्चन देख रहे हो हुआ राजकुमार शुक्ला, जो पांच नंबर में क्वेश्चन पूछा गया है, ये आपको हर एक बार एग्जाम में देखने को मिलेगा, ठीक है, हर एक बार। राजकुमार शुक्ला इंडिगो चैप्टर से लिया गया है। This is the most important question for board exam 2025, ठीक है। And remember to you that solve this questions, ठीक है। चलिए यहाँ पर देख सकते हैं आप लोग क्या लिखा गया है, Rajkumar Shukla was poor peasant actually, ठीक है, यानी कि राजकुमार शुक्ला क्या है, एक पुअर पेसेंट है, जो कि actually he was a share cropper, वो क्या है, शेयर क्रोपर था, ठीक है, फ्रॉम ए चंपारण, चंपारण से था। It is a place in the foot his of Himalaya, जो कि हिल ऑफ हिमालय के था, नियर द, ठीक है, किंगडम ऑफ द नेपाल, जो कि नेपाल के बगल में। He met Gandhi in Lucknow at December 1916, यानी कि वो जो है गांधी के साथ वो मिलता है कब, लखनऊ में 1916 में, एन एनुअल, ठीक है, convention of Indian National Congress, Indian National Congress का जो पार्टी है, ठीक है। He was like any other peasant in India, poor, weak and thin. He had come to the Congress session of the complain about the injustice of the landlord system in the Bihar. मतलब वो कंप्लेन करना चाहता है जो कि किस प्रकार से लैंडलॉर्ड जो है, यानी कि जो भी जमींदार होता है, ठीक है, जो जगीदार होता है, जो भी है, ठीक है, जो कि लैंड रोड होता है, वो किस प्रकार से उस पर अत्याचार करता है, इनजस्टिस का इनजस्टिस करता है, जो कि बिहार में, ठीक है, वहीं से राजकुमार शुक्ला जो है आते हैं और उनको लखनऊ में गांधी जी से मिल जाता है, जो कि वो जो सारे चीज़ उनको समझाते हैं कि इस प्रकार से आप लोग, आप इसके बारे में एक्शन लीजिए गांधी जी, और गांधी जी एक्शन भी लेते हैं, आपको पता है। In the Champaran most of the arable land was obtained by English, ठीक है, landlord they force the Indian sharecropper to grow indigo on the land. और दोस्तों यहाँ पर इस प्रकार से इस म-, इस जो समाधान को सॉल्व भी किया जाता है गांधी जी से मिलकर के। इसके बाद आप लोग देख सकते हैं दस नंबर क्वेश्चन से, वा how did the old crofter earn thirty crore. दोस्तों क्वेश्चन पूछता है कि जो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं ये रेटरेप चैप्टर से लिया गया है, जो कि थर्टी करोड़ जो है ओल्ड क्रॉफ्टर किस प्रकार से पैसा को कमाया था आप लोगों को बताना है, जो कि दो नंबर का क्वेश्चन है। तो दो नंबर आपको पता है ज़्यादा वर्ड में नहीं लिखना आता है, दो से तीन लाइन में इसका आंसर लिखना पड़ता है। और आप यहाँ जो दो लाइन में लिख रहा है या आप कॉपी में लिखे है तो मैं डेफिनेटली कर सकता हूँ कि आपको तीन लाइन में अटेगा, ठीक है। देखिए the old crofter had a cow old could give milk for share money every day, ठीक है, by selling this milk he earned, ठीक है, थर्टी करोड़। मतलब दोस्तों वो जो है दूध बेचता था, एवरी डे सेलिंग करता था, उसी से थर्टी करोड़ रुपया कमा लिया था। और बाद में जो है, अ, जो पेडलर आता है, ठीक है, वही जो आपका रेट्रिप है, ठीक है, जो कि काम करता था चूहा बनाने का, चूहादानी बनाने का, वो दोस्तों आके उसका पैसा भी चुरा लेता है। आपको पढ़ा पढ़े होंगे। फिर आयरन मास्टर के घर जाता है सेंटा क्लॉज का दिन में, ठीक है। इसके बाद उस आयरन क्रॉस आयरन मास्टर का जो बेटी होती है उसको समझा देती है, उसके बाद वो पैसा रखता है, वहाँ से फिर फरार हो जाता है। आगे आप लोग देख सकते हैं ग्यारहवा क्वेश्चन, ठीक है। फिर दोस्तों आपको बोलने का प्रयास करेंगे, लेना चाहते हैं गेस पेपर दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट गेस पेपर है आप लोगों को, ठीक है। आप लोगों को यहाँ पर डेमो में पूरा दिखा दिया हूँ, इस नंबर पर आप लोग व्हाट्सअप कर सकते हो। All stream arts science commerce all subject available है। ग्यारह number, why was the rat trap peddler afraid to walk on highway, जो कि तीन नंबर का क्वेश्चन पूछा गया है, ठीक है। जो कि रेड ट्रैप पेडलर के बारे में पूछा गया है कि किस प्रकार से वो हाईवे पे वॉक करता है। तो he had a stolen thirty crore of the crofter, ठीक है। He was thinking about his the wealth, he did not dare to do, ठीक है, dare to go through the public highway beware of the winning cout. मतलब दोस्तों यहाँ पर देखिए वो हाईवे पे क्यों नहीं जाता था, जो रेड पेडलर था जो कि रेड टैप चैप्टर से लिया गया है, वो हाईवे पे क्यों नहीं जाता था, इसलिए नहीं जाता था क्योंकि वो थर्टी करोड़ रुपया चुरा लिया था, ठीक है, रुपया तो नहीं बोलेंगे लेकिन थर्टी करोड़ चुरा लिया था, इसके कारण वो उसको डर था कि कहीं उसको कोई पकड़ ना ले, इसलिए वो नहीं जाता था। और वहाँ पर एक जगह जंगल में जाकर के लुक जाता है, छिप जाता है। इसके बाद देखता है कि आगे कुछ जलने आ रहा है, नहीं मतलब कुछ दिखा उसको, उसके बाद जाता है उस कंपनी में, दिखता है ये आयरन मास्टर इस प्रकार से कोई आदमी था, ठीक है, वहाँ से मिलता वो दोस्त ये इसका फ्रेंड है, इसका तो अपना घर ले जाता है। उसके बाद उसका बेटी उसको दिखती उखती है, इसके बाद कपड़ा पहनाता है तो उसको लगता है उसका दोस्त नहीं है, नहीं होने के कारण वहाँ से फिर वो सब जाता है एक दूसरी जगह जहाँ पर उसको पता चलता है कि एक ओल्ड करप्टर का थर्टी करोड़ चुरा लिया है, जो कि वो बता रहा था कि इस प्रकार का आदमी था। तब वो आयरन मास्टर वो बताते हैं कि इस प्रकार से देखो, बेटी को समझाता था, ठीक है, कि आप जो किसको अपने घर पर रखे हैं। फिर जो घर पर जाकर देखता है तो जो पेडलर है वो रुपया को रख देता है, नहीं पैसा को रख देता है, और वहाँ से कुछ मैसेज भी लिख देता है। तो दोस्तों देखिए सारा जानकारी आपको बता रहे हैं, कोई दिक्कत आप लोग नीचे कमेंट जरूर कीजिएगा। देखिए आज की इस वीडियो में दोस्तों हम यहीं पर रखते हैं वीडियो को, ठीक है। अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक चैनल सब्सक्राइब जरूर से कीजिएगा, और लेना चाहते बाई करना चाहते गेस्ट पर तो दिए गए संपर्क कीजिएगा। आप लोग टेंशन मत लीजिए, हर एक प्रश्न को मैं सॉल्व करके दिखाऊंगा। ये तो अभी डेमो है, जलवा है एग्जाम का भी तो पूरा फिल्म बाकी है, ठीक है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट।